हाय गाइस, मैं हूँ सुरभि और मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? I hope so आप सब अच्छे ही होंगे। और आज मैं आपके लिए होममेड तरीके से ब्यूटी टिप कि आप अपने रूप को किस तरह से निखार सकते हैं। और गर्मियों के मौसम में तो काफ़ी स्किन पे डलनेस तो आने ही लगती है और चिपचिपाहट सी महसूस भी होती है। तो आज मैं आपके लिए हूँ उपटन कि आप किस तरह से अपने रूप को निखार सकते हैं बिना कॉस्ट के, और वो भी हमारे किचन के ख़जाने से। आपकी स्किन पे कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं होगा। तो चलिए जल्दी से अपना वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। बट उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे कि मेरी कोई नेक्स्ट वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए, क्योंकि मेरे इस चैनल पे आपको डिफरेंट वीडियोस देखने को मिलेंगी। तो हम ज़्यादा बातें नहीं करते हैं और जल्दी से अपना वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। एक खाली बाउल में हम अपना उपटन बनाएंगे। उसमें सबसे पहले मैंने बेसन लिया है, जो हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा इफेक्ट देता है और इंस्टेंट ग्लो तो आता ही है, लेकिन जो हमारी स्किन पे डलनेस होगी वो भी दूर करेगा। और इसमें एक चम्मच गेहूं का आटा, और ये भी बहुत ही अच्छा है हमारे स्किन के लिए। जो भी महल होगा हमारे स्किन पे, जो गंदगी होती है, मतलब डेली में अगर आ जाती है हमारे फेस पे डलनेस, धूल, उसको भी दूर करता है। और ये हमें आधी चम्मच से भी कम मैंने हल्दी पाउडर लिया है। ये एंटीबायोटिक रहता है, हमारे फेस के लिए बहुत ही अच्छा है। और एक चम्मच दही, दही हमारे मॉइस्चराइज का काम करेगा। कि बहुत सी की जो स्किन जो होती है ना, रूखी होती है, तो वो रूखापन बेसन से नहीं आएगा। उसमें हमने इसका यूज़ किया है दही का, तो वो ये हम उपटन किसी भी फेस पे अप्लाई कर सकते हैं। और ये मैंने रोज़ वाटर को मिक्स कर लूँगी और ये भी बहुत अच्छा। अगर आप डेली में भी अपने फेस पे सिर्फ रोज़ वाटर यूज़ करते हैं तो हमारे स्किन पे समर में क्या होता है, बहुत ही अच्छा फ्रेशनेस फील होती है। तो ये देखिए मैं इस तरह से इसको अपन मिक्स कर लिया है। और इस जो उपटन है हम थोड़ा सा नॉर्मल बनाएंगे, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है, पतला भी नहीं है, जो हमारे फेस पे नॉर्मली अप्लाई कर सके हम। तो ये देखिए इस तरह से थोड़ा सा मैंने सिर्फ मतलब नॉर्मल वाटर है ये, और मैं अच्छे से इसको मिक्स कर लेती हूँ। मतलब ये बहुत ही अच्छा उपटन है। चाहे शायद मेरे ख्याल से कोई भी युग हो या पहले से भी हम उपटन का यूज़ करते आ रहे हैं अपने फेस पर, लेकिन क्या होता है अब समय बदलता जा रहा है तो हम पार्लर में जा रहे हैं, बट ऐसा नहीं है। आप अपने घर पे भी उपटन बनाएं और मतलब आपके फेस पे इंस्टेंट निखार भी आता है।
तो ये देखिए, इसमें आपको बता देती हूँ कि मैंने किस तरह से अपने फेस पे अप्लाई किया है इसको मिक्स करके और हल्के हाथों से मैं पूरे फेस पे अप्लाई करूँगी। हाँ, अगर आप अपने फेस के बॉडी पे भी अपने अप्लाई करते हैं तो ये भी बहुत ही अच्छा है। मतलब ये इससे कोई भी आपकी बॉडी को या फेस पे कोई भी हानि नहीं होगी। और हमने हर्बल चीज़ का यूज़ किया है और मैंने रोज़ वाटर लिया है, ये भी हमारा फेस के लिए बहुत ही अच्छा है, फ्रेशनेस लाता है समर में। तो ये इस तरह से हम अपने पूरे फेस पे अप्लाई करेंगे इसको। अच्छे से देखिए मैंने लगाया है और मतलब इस तरह से कि कहीं पे भी मतलब कोई भी मेरे जो क्या होता है ना, समय के साथ ये झुर्रियाँ पड़ने लगती हैं। और मेरे सबके साथ खा एक्चुअली क्या होता है, खान पान का भी असर पड़ता है, तो उसके कारण हमारे स्किन पे भी फ़र्क पड़ता है। और हाँ, आप अच्छी डाइट भी लीजिए और अपने फेस पे इस तरह से उपटन या फिर होममेड यूज़ कीजिए। देखिए मैंने और पूरे फेस पे इस तरह से अप्लाई कर लिया है इसको और 10 मिनट के लिए ही मैं अपने फेस पे इसको रखूँगी, बस ज़्यादा सूखे ना और ज़्यादा देखिए। और मैं इस तरह से इसको निकाली हूँ क्योंकि 10 मिनट हो चुके हैं और इसको ये ज़्यादा सूखा भी नहीं है और गीला भी नहीं है। मैं उपटन को हल्के हाथों से रिमूव कर रही हूँ। देखिए जो मेरे फेस पे थोड़ी सी जो क्या होता है, धूल के कारण डलनेस आने लगती है, जो भी कोई गंदगी होगी या महल होगा वो अच्छे से रिमूव हो जाएगा। बहुत ही अच्छा ऑप्शनल है उपटन का अपने फेस पे आप इंस्टेंट निखार आता है इससे। और मेन बात क्या है कि हमारे स्किन को कोई भी हानि नहीं पहुंचाता। जैसे क्या है, हम बाहर के प्रोडक्ट यूज़ करते हैं डेली में तो हम कोई भी नहीं करता है, लेकिन आप इस उपटन को अपने फेस पे वीक में 2 बार अप्लाई करते हैं तो आपकी त्वचा जैसी है वैसी ही रहेगी और इंस्टेंट निखार मतलब काफ़ी निखार आता है, क्योंकि समय के साथ झुर्रियाँ भी नहीं पड़ेंगे। और जो देखिए मैंने इस तरह से, और मैं नॉर्मल पानी से अपने फेस को वॉश कर लेती हूँ। तो ये देखिए मैंने अच्छे से नॉर्मल पानी से वॉश किया है, तो मेरा फेस जो पहले से ज़्यादा निखार आया है और फेस पे कोई भी डलनेस नहीं रहेगी। तो मैं अच्छे से अपने फेस पर इस तरह से सॉफ्ट टॉवल से मैं बिल्कुल क्लीन कर लिया है। तो मेरा फेस पे इंस्टेंट ग्लो के साथ सॉफ्टनेस निखार। तो ये देखिए, और मतलब मैंने कोई भी ब्यूटी प्रोडक्ट अपने फेस पे अप्लाई नहीं किया है, ये मेरा नॉर्मल फेस है जो मैंने उपटन के बाद यूज़ किया है।
आप अपने फे मतलब एक बार अपने घर में आप खुद उपटन लगा के देखिएगा इस तरह से बना के। अगर मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, क्या पता किसी के काम की हो। तो से गुड बाय, फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि मेरे चैनल पे आपको डिफरेंट वीडियोस देखने को मिलेंगी। और हाँ, अपने घर पे ही रहिएगा और सेफ रहिएगा। से गुड बाय। और हाँ, अगर आप घर के बाहर जाते भी हैं तो पूरी प्रोटेक्शन के साथ जाइएगा, सैनिटाइज़र मास्क के साथ जाइएगा, तो सेफ रहिएगा। Bye bye.